प्यारे बच्चों, दसवीं कक्षा की गणित की नई NCERT पुस्तक पर आधारित इस नए कोर्स में आप सभी का स्वागत है। इस कोर्स में आपको रेगुलर क्लासेस के साथ साथ हर एक लेक्चर के नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे। साथ ही आपके Online Test जो कि Multiple Choice Questions के रूप में होंगे आपके लिए जाएंगे। और इसके अलावा जो है समय समय पर आपको जो बोर्ड एग्जाम लेवल के टेस्ट हैं वो भी आपसे लिए जाएंगे। तो ये सब कुछ कैसे पॉसिबल होगा ये मैं आपको वीडियो के बीच में बताऊंगा। तो अब आइए सीधे हमारे गणित का पहला चैप्टर शुरू करते हैं जिसका नाम है वास्तविक संख्याएं। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक हैं। तो नए सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे इस चैप्टर में सिर्फ दो ही टॉपिक हैं। पहला टॉपिक है अंकगणित के आधारभूत प्रमेय और दूसरा है अप्रमेय संख्याओं का पुनर्भ्रमण। पुनर्भ्रमण का मतलब होता है दोबारा चर्चा करना। कि अप्रमेय संख्याओं के बारे में कुछ हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ लिया था ना, बस उसी के बारे में थोड़ा सा और हमें पढ़ना है। तो अब अगर नाइन्थ क्लास वाला आपको याद नहीं है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं जो भी टॉपिक करवाऊंगा ना उसका बेसिक आपको ज़रूर करवाऊंगा ताकि आपको हर एक टॉपिक अच्छे से समझ आ जाए। तो अब बात करते हैं इन टॉपिक्स पर आधारित क्वेश्चंस की। तो ये जो दो टॉपिक हैं इन पर हमारी बुक में हर एक टॉपिक पर एक एक एक्सरसाइज दी हुई है, यानी प्रश्नावली 1.1 जो है वह अंकगणित के आधारभूत प्रमेय पर आधारित है और प्रश्नावली 1.2 जो है अप्रमेय संख्याओं का पुनर्भ्रमण पर आधारित है। ठीक, तो कुल मिलाकर के सात क्वेश्चन तो हमारे प्रश्नावली 1.1 में हैं और तीन क्वेश्चन जो है प्रश्नावली 1.2 में है। तो टोटल सात प्लस तीन दस क्वेश्चन हो गए और उदाहरण नंबर एक से सात और टोटल सात उदाहरण हैं और दो प्रमेय हैं। तो कुल मिलाकर के उन्नीस क्वेश्चन जो है हमारे इस छोटे से आसान चैप्टर के अंदर हैं। अब देखिए कि ये पूरा चैप्टर मैं बिल्कुल आराम से भी करवाऊंगा ना तो भी दो घंटे से कम टाइम में पूरा हो जाएगा। और इस अब दो घंटे का जो वीडियो है ना वो काफ़ी बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने इस पूरे चैप्टर को दो लेक्चर में डिवाइड कर दिया है। आज पहले लेक्चर में हम अंकगणित के आधारभूत प्रमेय क्या होती है ये समझेंगे और फिर इसी प्रमेय का प्रयोग जो है दी गई संख्याओं का एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करने के लिए किस प्रकार किया जाता है, ठीक है, ये भी हम समझेंगे। और फिर हम हमारे इसी कंसेप्ट को मजबूत करने के लिए प्रश्नावली 1.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और साथ के साथ जो हमारे NCERT बुक के उदाहरण जो दिए हुए हैं इन्हें भी हम सॉल्व करेंगे।
अब देखो भाई, जो बच्चे बोर्ड एग्जाम में मैथमेटिक्स में सौ बटे सौ लेना चाहते हैं ना, तो मेरे किसी भी वीडियो का कोई पार्ट स्किप करके मत देखना, सारा शांति से आराम से देखना है, ठीक है। तो देखिए आज की क्लास का मुख्य टॉपिक अंकगणित के आधारभूत प्रमेय को समझने से पहले है ना, मैं आपको छोटी छोटी तीन बातें बता देता हूँ, ये फिर टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहली जो बात है वो है कि प्राकृतिक संख्याएं कौन सी होती है। इन्हें हम नेचुरल नंबर भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं? नेचुरल नंबर्स। ये क्या होते हैं? तो जो गिनती वाली संख्याएं हैं ना, एक दो तीन चार पाँच और ये आगे तक चलती रहेगी, ये जो गिनती वाली संख्याएं हैं ये तो क्या है, प्राकृतिक संख्याएं हैं। अब प्राकृतिक संख्याएं जो है ना, इन्हें हम दो पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं, दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। कौन कौन सी संख्याएं? अभाज्य संख्याएं और भाज्य संख्याएं, ठीक। अब अगर यहाँ से हम देखें तो अभाज्य संख्याएं कौन सी हैं? अभाज्य संख्याएं जो है यहाँ पर दो, तीन, पाँच, आगे चलेंगे तो सात वगैरह, ये सारी क्या है, अभाज्य संख्याएं हैं। अब अभाज्य संख्याओं की क्या खास बात होती है कि इसके सिर्फ दो विभाजक होते हैं। एक विभाजक तो एक होता है, दूसरा जो है ये संख्या खुद होती है। तो एक ऐसी संख्या जिसके सिर्फ दो विभाजक होते हैं ना, उसे हम क्या कहते हैं, अभाज्य संख्या कहते हैं। एक ऐसी संख्या जिसके केवल और केवल दो, यानी न दो से कम न दो से ज़्यादा विभाजक हो, उसे हम क्या कहेंगे, अभाज्य संख्या, जिसके केवल दो विभाजक हो, ठीक। अब बात करते हैं भाज्य संख्या की, जिसके दो से अधिक विभाजक हो या जिसे हम अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख सकें, वो क्या होती है, भाज्य संख्या होती है। तो ये आप अच्छे से जानते ही हो कि जैसे संख्या चार है, संख्या छः है, आठ है, नौ है, ये सारी क्या है, भाज्य संख्याएं हैं कि इसके दो से अधिक विभाजक है। जैसे एक चार जो है एक से भाग होती है, दो से पूरी पूरी भाग होती है, चार खुद से भी पूरी पूरी भाग होगी, तो ये इसके दो से अधिक विभाजक हो गए तो ये भाज्य संख्या है। इसी तरह से इन्हें डिस्कशन की ज़रूरत नहीं है, आपको पता है कि ये सारी की सारी भाज्य संख्याएं हैं क्योंकि इनके दो से अधिक विभाजक हैं। अब हम संख्या एक की बात करते हैं। अब संख्या एक का तो केवल एक ही विभाजक है, ठीक, तो ये अभाज्य तो नहीं है, क्योंकि अभाज्य के लिए तो दो विभाजक होने हैं और भाज्य के लिए दो से ज़्यादा होने हैं। तो इसका मतलब एक न तो अभाज्य संख्या है और न ही भाज्य संख्या है। एक जो है न तो भाज्य है और न ही अभाज्य है। याद रखना इस बात को आपने, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे बात कर लेते हैं हम पूर्ण संख्याओं की। तो जैसे मैंने प्राकृतिक संख्याएं आपको बताई कि जो गिनती वाली संख्याएं हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः आदि आगे तक चलता रहेगा ये। ये जो संख्याएं हैं ये प्राकृतिक संख्याएं हैं। और प्राकृतिक संख्याओं के समूह में अगर आप जीरो और मिला देते हैं तो ये जो समूह है ये क्या बन जाता है, पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं। ठीक, तो पूर्ण संख्याओं के बारे में इतना ही काफ़ी है। अब हम बात करते हैं पूर्णांकों की। तो पूर्णांक क्या होते हैं, जिसको इंग्लिश में हम इंटीजर्स कहते हैं। तो पूर्णांक जो है इसमें क्या है कि पूर्ण संख्याएं सारी आ जाएगी, जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इन पूर्ण संख्याओं के समूह में प्राकृतिक संख्याओं का ऋणात्मक और मिला दीजिए आप। प्राकृतिक संख्याएं एक, दो, तीन, चार, पाँच हैं तो इनका ऋणात्मक माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार आदि ये और मिला दिया हमने। ठीक, तो ये अंकों का जो संख्याओं का जो नया समूह हमें प्राप्त हुआ है ये क्या है, पूर्णांक है। अब इन पूर्णांकों में देखिए कि जो पूर्णांक जीरो से बड़े हैं ना, एक, दो, तीन, चार वगैरह, ठीक है, ये कहलाते धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक। ठीक, और जो जीरो से छोटे हैं ये कहलाते ऋणात्मक पूर्णांक। अब जीरो क्या है भाई, जीरो न तो धनात्मक है न ही ऋणात्मक है, न तो धनात्मक है न ही ऋणात्मक है, इसे भी याद रखना आपने। तो अब इतना बेसिक समझने के बाद हम आज का हमारा जो टॉपिक है अंकगणित के आधारभूत प्रमेय, इसे हम आसानी से समझ पाएंगे। तो वास्तव में ये टॉपिक हमारे लिए कोई नया टॉपिक नहीं है, बस इसका नाम ही नया है। बाकी इसको यूज़ तो हम बिल्कुल छोटी क्लासेस से करते आ रहे हैं, जब हम फोर्थ या फिफ्थ क्लास में थे तब से इसको यूज़ करते आ रहे हैं। अब आपको पता होगा कि, या फिर आपको याद होगा कि छोटी क्लासेस में जब आप थे ना, जब फोर्थ या फिफ्थ या सिक्स्थ क्लास में थे, तो आपके टीचर ने एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया होगा कि बयालीस के अभाज्य गुणनखंड कीजिए, बयालीस के अभाज्य गुणनखंड। एक बार किसी ने ये डेफिनेशन नहीं पढ़नी, इसकी परिभाषा नहीं पढ़नी है, पढ़ोगे तो कुछ समझ नहीं आएगा इतना, ठीक है। मैं आपको ये उदाहरण दे करके समझा रहा हूँ ना, इसी पे ध्यान देना आपने।
तो टीचर ने क्या बोला कि बयालीस के अभाज्य गुणनखंड कीजिए। आपने एक लाइन ऐसे लगाई, दूसरी लाइन ऐसे लगाई, ठीक है, और फिर इसको जैसे आपको पता है लास्ट में दो है तो दो पे कट हो जाएगा, ये सम संख्या तो दो पे कट होएगा, दो दूनी चार, दो एक दो, फिर तीन के पहाड़े में इक्कीस आता है, तीन साते इक्कीस। और आपने फटाफट लिख दिया था कि बयालीस बराबर दो गुणा तीन गुणा सात। तो संख्या बयालीस के आपने अभाज्य संख्या बयालीस को आपने अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख दिया। देखो दो अभाज्य संख्या है, तीन भी अभाज्य संख्या है और सात भी अभाज्य संख्या है, ठीक। तो इसी तरह से आपको कोई भी भाज्य संख्या दे दे उसके अभाज्य गुणनखंड बन ही जाएंगे। जैसे मान लिया आपको 120 दे दिया, ठीक है, 120 के भी हम अभाज्य गुणनखंड बना सकते हैं। दो छः के बारह, दो जीरो जीरो, दो तीन छः, दो जीरो जीरो, पंद्रह दूनी तीस, तीन पाँच पंद्रह, ठीक। तो 120 को मैं लिख दूंगा दो की पावर दो कितनी बार है, तीन बार है ना, तो दो की पावर तीन गुणा में तीन गुणा में पाँच, या दो को तीन बार लिख दो बेशक, लेकिन अब बड़ी क्लास में हो गए ना तो थोड़ा सा मॉडिफाई तो अपने को होना पड़ेगा। तो इस तरह से 120 को भी आपने क्या लिख दिया, अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख दिया। ऐसे कोई भी आपको भाज्य संख्या दे दो उसके आप गुणनखंड कर सकते हैं, उसे अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं, ठीक है। तो अंक गणित के आधारभूत प्रमेय का जो पहला पार्ट है ना, वो यही तो कह रहा है कि प्रत्येक भाज्य संख्या को, प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। जैसे ये बयालीस हमारे पास भाज्य संख्या थी तो इसको अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त कर दिया। इसी तरह से 120 हमारे पास एक भाज्य संख्या है, इसे भी हमने अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त कर दिया है। तो यहाँ पर पहला पार्ट तो मेरे ख्याल में इतना सिंपल है, सभी बच्चों को समझ आ ही गया होगा। तो क्या है पहला पार्ट कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है, व्यक्त किया जा सकता है। अब दूसरा पार्ट भी हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। अब देखिए कि टीचर ने वही क्वेश्चन दिया कि बयालीस के अभाज्य गुणनखंड कीजिए। अब जैसे रोल नंबर एक ने जो है इस तरह से कर दिया। अब रोल नंबर दो कहता है सर मैं तो कुछ इस तरह से करके दिखाऊंगा इसको, पहले तीन पे कट करूंगा, मुझे कौन रोकेगा, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, फिर मैं करूंगा सात पे कट, सात दूनी चौदह, और मैं लिखूंगा बयालीस बराबर तीन गुणा सात गुणा दो। ठीक है, कोई रोकने वाला?
ये भी बिल्कुल ठीक है, को, कोई नहीं रोक सकता इसको भी, ठीक है। और किसी एक बच्चे ने ये लिख दिया, भाई मैं तो पहले सात पे कट करूँगा, मेरी मर्जी है, सात से के बयालीस और दो तीन छः। इस भाई ने लिख दिया बयालीस बराबर सात गुणा दो गुणा तीन, ठीक। अब देखिए कि बयालीस को पहले आप दो पे काटें, तीन पे काटें, सात पे काटें, ठीक है, लेकिन हर बार संख्याएं देखिए दो तीन सात, दो तीन सात, दो तीन और सात ही आएगी, कोई नई संख्या नहीं आ सकती इसमें, ठीक है। हाँ, क्रम बदल सकता है अगर आप इस क्रम पर ध्यान ना दो ना, ठीक है, इस क्रम के बिना अगर हम देखें तो ये जो गुणनखंड है ये अद्वितीय है। बयालीस के लिए जो है ये यूनिक है ये, ठीक है। संख्या बयालीस के लिए ये तीन अंक जो है दो तीन और सात, ये यूनिक है। अब यूनिक का मतलब क्या है, यूनिक या अद्वितीय का मतलब क्या है कि जैसे हम किसी दुकानदार के पास जाते हैं ना और वो कोई सामान दिखाता है, कहता जी ये बिल्कुल यूनिक पीस है। यूनिक का मतलब वो और किसी के पास ऐसा नहीं मिलेगा, ओके। तो वही बात यहाँ पे है कि बयालीस के लिए ये तीन अंक है जो है ये यूनिक है, इन तीन के अलावा और कोई नहीं मिलेगा यहाँ पे, ठीक, न इनसे कम न इनसे ज़्यादा, ठीक। इसी तरह से 120 के लिए ये जो अंक है ये यूनिक है, ओके। तो सिर्फ हमें क्या है कि इसका क्रम के ऊपर ध्यान नहीं देना, इस क्रम के बिना अगर हम देखें तो ये जो गुणनखंडन है ये अद्वितीय है, यूनिक है। तो देखिए एक बार फिर से हम पूरी परिभाषा पढ़ लेते हैं कि भाज्य संख्याओं को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। ठीक, ये जो भाज्य संख्या होगी हमारी, इसको अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख दिया। अब ये कहता है कि यह गुणनखंडन अभाज्य गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय है। कि अगर इसको थोड़ा सिंपली पढ़े तो यह गुणनखंडन गुणनखंडों के आने वाले क्रम के बिना अद्वितीय है। कि अगर इस क्रम को हम ध्यान में ना रखें तो ये गुणनखंडन क्या है, अद्वितीय है, ठीक। तो भाई इसका कहने का मतलब ये है कि अगर एक बार एक संख्या के आपने जो अभाज्य गुणनखंड बना दिए वही रहेंगे, ठीक है, इसके अलावा और कोई अभाज्य गुणनखंड एग्जिस्ट नहीं करेंगे, वो यूनिक ही होंगे, ठीक। और ये जो सेकंड पार्ट है इसको हम कहते हैं अंकगणित की आधारभूत प्रमेय की अद्वितीयता, यूनिकनेस। क्या कहते हैं?
अद्वितीयता, ठीक है, इस शब्द का मैं प्रयोग करूंगा जब क्वेश्चन सॉल्व करूंगा ना तब, ठीक। तो अब उम्मीद करता हूं कि अंकगणित के आधारभूत प्रमेय आपको अच्छे से समझ आ गई होगी, ठीक है। सिंपल सी बात इसने कही है कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिखा जाएगा और ये जो अभाज्य संख्याओं का जो सेट है वो किसी दी गई भाज्य संख्या के लिए यूनिक है, अद्वितीय है। अब देखिए इसी बेस पर हमारी प्रश्नावली 1.1 का पहला क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको जो है इस क्वेश्चन के 5 पार्ट दिए हुए हैं और हर एक पार्ट में जो है एक संख्या दे रखी है और ये कहता है कि निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। तो बिल्कुल सिंपल सा सम है ये। तो अगर इसके हल की हम बात करें तो इसका फर्स्ट पार्ट जो है वो कितना दिया हुआ है, 140। तो दो सात चौदह, दो जीरो जीरो, दो तीन छः, सात में छः माइनस करेंगे एक, दो पाँच दस, ठीक। और अब पाँच पे कट होगा पाँच सात पैंतीस। तो 140 को आप लिख सकते हैं दो की पावर दो, कितनी बार आ गया, दो बार आ गया, जितनी बार आ गया उतनी पावर लगानी है, गुणा में फिर एक पाँच आ गया और फिर एक सात आ गया, ठीक है। बस सिंपल सा फर्स्ट पार्ट जो है आपका सोल्व हो गया, ठीक। अब इसी तरह से आप सेकंड पार्ट को सोल्व कर सकते हैं। सेकंड पार्ट जो है ये एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन के अभाज्य गुणनखंड करोगे तो लास्ट में देखिए सम संख्या दो पे कट जाएगा, दो सात चौदह, पंद्रह में से चौदह माइनस करेंगे एक, एक के आगे छः सोलह हो गया ना, दो आठ सोलह, दो तीन छः, सात में छः माइनस एक, एक के आगे आठ अठारह हो गए, दो निम्मे अठारह और फिर उनतालीस, तो ये तीन पे कट हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तेरह अभाज्य संख्या आ गई है। आप चाहो तो इसको तेरह एकम तेरह लास्ट में एक लगा सकते हो, लेकिन कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप इसको ऐसा करके लगाओगे, ठीक है। अब कोई कुछ एक बुक्स में ऐसा लिखा होगा, ठीक है, चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। अब एक सौ छप्पन बराबर दो की पावर दो, दो बार आया तो दो की पावर दो लगाऊंगा, गुणा में तीन गुणा में तेरह, ठीक। अब कई बच्चे कहते हैं सर ये तो आसान से ये छोड़ दो हम कर लेंगे, आप कर लोगे, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। थर्ड पार्ट तो बिल्कुल आसान है ही।
लेकिन दो मिनट लगेंगे, देख लें, क्योंकि ये जो चौथा और पांचवा पार्ट है इसमें कई बच्चों को परेशानी आती है। तीसरे पार्ट में देखिए तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस और अब ये तीन पे चेक करते हैं कटेगा कि नहीं कटेगा। तीन का चेक करने के लिए इसके अंकों का जोड़ करके देखते हैं। तीन और आठ ग्यारह, ग्यारह प्लस दो तेरह, तेरह प्लस पाँच अठारह, अठारह तीन के पहाड़े में आता है तो तीन पे कट जाएगा। तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, दो बचेंगे ना, दो के आगे दो बाईस, तीन सात इक्कीस, फिर एक बचेगा तीन पाँच पंद्रह। अब फिर चेक करता हूँ मैं तीन पे कटेगा कि नहीं कटेगा, फिर वही अंकों का जोड़ करके देखते हैं। एक प्लस दो तीन, तीन प्लस सात दस, प्लस पाँच पंद्रह, पंद्रह भी तीन के पहाड़े में आता, तीन पे कटेगा। तीन चौके बारह, तीन दूनी छः, सात में छः माइनस करेंगे एक, एक के आगे पाँच पंद्रह हो गए ना, तीन पाँच पंद्रह। अब चार प्लस दो छः, छः प्लस पाँच ग्यारह, ग्यारह तीन के पहाड़े में नहीं आता, तीन पे नहीं कटेगा। लेकिन जिस संख्या का इकाई का अंक पाँच होता है वो पाँच पे कट जाता है, जीरो या पाँच हो तो पाँच आठ चालीस और पाँच पाँच पच्चीस। फिर पाँच पे कट करूँगा, पाँच एकम पाँच, तीन बचे हैं ना, पाँच सात पैंतीस, ठीक। तो ये तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस बराबर तीन की कितनी पावर लगाऊंगा, दो लगाऊंगा क्योंकि दो बार आया तीन, पाँच भी दो बार आया है, गुणा में सत्रह, ठीक। अब जो चौथा पार्ट है वो देखिए, ये चौथे पार्ट में है पाँच हज़ार पाँच। तो पहला तो बिल्कुल सिंपल आपको दिखाई दे ही रहा कि पाँच पे कटेगा पाँच एक जीरो जीरो एक, ठीक। अब ये पाँच के बाद जो अभाज्य संख्या आती है वो सात, सात से तो आपको भाग दे के ही देखना पड़ेगा, लेकिन मुझे पता है सात पे कट जाएगा इसलिए मैं काट रहा हूँ। सात एकम सात बचे तीन, सात सौ के अट्ठाईस, दो बचे सात तीन इक्कीस, ठीक। अब एक सौ तैंतालीस जो है वो ग्यारह पे कटेगा। अब ग्यारह के लिए जो है क्या नियम होता है कि जैसे हम ये लिखते हैं ना एक सौ तैंतालीस, तो पहला और तीसरा, पहला दूसरा तीसरा ऐसे इनको जोड़ो, एक प्लस तीन चार, फिर जो बचा हुआ उसको, बचा हुआ तो जोड़ने की ज़रूरत नहीं, अकेला ही है, तो इन दोनों को जोड़ा चार आ गया, बीच वाले को जोड़ा चार आ गया, फिर इनको घटाया जीरो आ गया, ठीक। ऐसे कितनी ही बड़ी संख्या हो ना, ग्यारह से भाग चेक करने के लिए ऐसे अल्टरनेट पदों को जोड़ लो, इनको अलग जोड़ लिया, बचे हुओं को अलग जोड़ लिया। फिर इस जोड़ में से ये घटाओ, घटाने के बाद जीरो बचे या घटाने के बाद जो उत्तर आए ना वो ग्यारह से भाग हो तो वो संख्या ग्यारह पे कटेगी। ठीक है, ग्यारह से भाग चेक करने के लिए क्या है कि एक छोड़ के एक इधर से और बाकी बचे हुए एक छोड़ के एक, दोनों को ये जोड़ और ये जोड़, इन दोनों को आपस में घटा लो। घटाने के बाद जीरो बचे या ग्यारह से भाग हो तो वो संख्या ग्यारह पे कटती है। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा लंबा चौड़ा कुछ नहीं करना पड़ा। एक प्लस तीन चार, चार में चार गए जीरो, जीरो आ गया तो कटेगा ग्यारह पे, ग्यारह एकम ग्यारह, तीन बचेगा, ग्यारह तीन तैतीस। ठीक, तो हम पाँच हज़ार पाँच को लिखेंगे पाँच गुणा सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह। अब आप कहोगे सर कि इस पाँचवें सवाल में क्या खास बात है, ये भी हम कर देंगे। तो देखिए मोस्टली बच्चे कर देते हैं, लेकिन कुछ बच्चों को प्रॉब्लम पता कहाँ आती है इसमें कि अगर इसको आप चेक करोगे ना, दो पे तो कटना ही नहीं है, अंकों का जोड़ करके देखोगे तीन पे भी नहीं कटेगा, भाग करके देखोगे पाँच पे भी ये नहीं कटना क्योंकि इकाई का अंक जीरो या पाँच होना चाहिए। फिर सात पे चेक करेंगे, फिर ग्यारह पे चेक करेंगे, तेरह पे चेक करेंगे, ऐसे करते करते जा करके सत्रह पे जा करके कटवाएगा। ठीक है, यही खास बात है इसमें। ठीक है, अब सत्रह चौके अड़सठ और दो और चार छः बच गए ना। अब सत्रह तीय इक्यावन, ग्यारह बच गए, ग्यारह के आगे नौ एक सौ उन्नीस, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस। अब ये चार सौ सैंतीस जो है ये सत्रह पे भी नहीं कटेगा, ये जा करके उन्नीस पे कटेगा। ठीक, उन्नीस दूनी अड़तीस और बच गए पाँच, सत्तावन, उन्नीस तीय सत्तावन, तो सात हज़ार चार सौ उनतीस जो है वो आएगा सत्रह गुणा उन्नीस गुणा तेईस। ठीक है, तो कई बच्चे जो हैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्यारह तेरह तक करके ना हिम्मत सी आ जाते हैं, सोचते हैं कि यह अभाज्य संख्या होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इस सवाल को जो है अच्छे से माइंड में रखना आपने। अब देखिए कि जो अंकगणित के आधारभूत प्रमेय है उसे हम दी गई संख्याओं का एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात करने के लिए यूज़ करते हैं। अब कई बच्चे पूछते हैं सर कि एच सी एफ और एल सी एम है क्या? ठीक है, तो मान लीजिए आपने छोटी क्लासेस में किए भी होंगे, लेकिन कई बार कुछ बच्चे भूल जाते हैं, तो याद करवा देता हूँ आपको। और जिन बच्चों को पहले से आता है ना वो भी एच सी एफ और एल सी एम का अर्थ ध्यान से समझें यहाँ पर कि H C F, H C F का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर्स। ठीक, अब सिर्फ अर्थ समझा रहा हूँ, करने का तरीका, सम को सोल्व करने का तरीका हमारा अलग होगा, ठीक है, लेकिन एचसीएफ का अर्थ समझिए वास्तव में। ये तो जैसे मैंने इसकी फुल फॉर्म बताई है, अर्थ थोड़ी ना इसका। अब जैसे मान लीजिए मेरे पास संख्या है छः और बीस। अब छः के फैक्टर देखो, छः के फैक्टर का मतलब छः किस किस से भाग होता है, छः के गुणनखंड देखिए कौन कौन से होते हैं। छः जो है वो एक से भाग होता है, छः दो से भाग होता है, छः तीन से भाग होता है और छः खुद छः से भाग होता है। ठीक, जबकि बीस जो है वो एक से भाग होगा पूरा पूरा। भाग होने का मतलब भाग करें तो शेष जीरो बचे। दो से पूरा पूरा विभाजित होता है, तीन से नहीं होगा, चार से होता है, पाँच से होता है, दस से होता है और बीस से विभाजित होता है। तो अब देखिए यहाँ पर कॉमन फैक्टर, देखिए ये छः के फैक्टर लिख दिए मैंने, ये बीस के फैक्टर, फैक्टर का मतलब विभाजक, ठीक है। तो छः के फैक्टर है एक। अब देखिए इनमें कॉमन फैक्टर छः और बीस के, कॉमन का मतलब जो दोनों में हो, कॉमन फैक्टर है एक और दो। लेकिन अब हमें देखना है कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा, बड़े से बड़ा कॉमन। अब देखो दो से बड़ा तो मुझे कोई नज़र नहीं आ रहा, तो ये दो जो है ना, ये इन दोनों का क्या हो गया, एचसीएफ हो गया। ठीक, ये सिर्फ मैं आपको अर्थ समझा रहा हूँ, ठीक है। अब जो हमारा सम सोल्व करने का तरीका है वो कुछ अलग होगा। अब एलसीएम का अर्थ और लगे आप समझ लीजिए। एलसीएम का मतलब लिस्ट, लिस्ट का मतलब सबसे छोटा, कॉमन, एम का मतलब मल्टीपल, ठीक, लिस्ट कॉमन मल्टीपल। अब छः के मल्टीपल कौन से हैं और बीस के मल्टीपल कौन से हैं। जो छः का पहाड़ा जो होता है ना, छः एक छः, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, यानी छः किस किस को पूरा पूरा भाग करेगी, छः तीन अठारह, छः चौक चौबीस, छः पाँच तीस, छः छः छत्तीस, छः सात बयालीस, छः आठ अड़तालीस, छः निम चौवन, छः दाएँ साठ, उसके बाद छियासठ बहत्तर आगे चल, तक चलता रहेगा। मल्टीपल कभी भी ख़त्म नहीं होते ये, ठीक है। बीस के मल्टीपल भाई बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, ठीक है, और ये चलते रहेंगे। अब देखिए इनमें से ये छः के मल्टीपल है, ये बीस के मल्टीपल है, इनका कॉमन मल्टीपल जो इसमें भी हो और इसमें भी हो, तो कॉमन तो मुझे और कोई नज़र नहीं आ रहा, साठ आ रहा है बस।
ठीक है, उसके बाद जैसे आगे चलेंगे तो यहाँ कहीं 120 इसमें आएगा, 120 इसमें, और फिर आगे तो कॉमन और आते ही रहेंगे, कितना आगे चलेंगे ना वैसे आपको इन दोनों संख्याओं के मल्टीपल कॉमन आपको मिलते रहेंगे। तो हाईएस्ट तो आप ढूंढ ही नहीं सकते ना, हमें तो लोवेस्ट लिस्ट ढूंढना है, लिस्ट कॉमन मल्टीपल जो छोटे से छोटा है वो यहाँ पर कितना है, 60 है। अब 60 से छोटा तो कोई कॉमन मल्टीपल इसका नहीं है, 6 के मल्टीपल है, 20 के हैं, लेकिन कॉमन नहीं है इनका। ठीक है, 60 से छोटा तो 60 क्या हो गया इनका एलसीएम हो गया। अब देखो इतना लंबा मेथड हम थोड़े ना लगाएंगे, हम सिर्फ अंकगणित के आधारभूत प्रमेय लगाएंगे और इसका एलसीएम और एचसीएफ निकाल देंगे। तो इसका हल जो है वो कैसे करते हैं कि इनका एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करने के लिए पहले 6 और 20 के क्या करेंगे, हम अभाज्य गुणनखंड बनाएंगे। ठीक, 6 के अभाज्य गुणनखंड दो तीन छः, बीस के दो दाएं बीस और दो पाँचे दस, तो 6 के लिख देंगे दो गुणा तीन और 20 के लिख देंगे दो की पावर दो गुणा में पाँच। ठीक, अब देखिए एचसीएफ क्या होता है। एचसीएफ में आपने देखना है कि जो कॉमन गुणनखंड है ना उसकी सबसे छोटी घात लेनी होती है। ठीक है, एचसीएफ किस किस का ले रहे हैं, 6 और 20 का, तो ब्रैकेट लगा करके यहाँ पर छः कॉमा बीस ऐसे लिखेंगे, 6 और 20 का एचसीएफ। तो यहाँ पर कॉमन को हिंदी में बोलते हैं उभयनिष्ठ। तो एचसीएफ क्या होता है कि जैसे यहाँ पर आपस में जो मैच कर रहा है ना वो क्या कर रहा है, 2, यहाँ पर पावर 2 है, 2 फिर यहाँ पर पावर 1 है, तो छोटे वाली पावर आपने लेनी है। तो 6 और 20 का जो एचसीएफ है वो कितना हो जाएगा, 2 की पावर 1 यानी 2 हो जाएगा। ठीक, अब आप कहोगे सर ये क्यों छोड़ दिया, ये बताता हूँ मैं कि इतना पहले तो एचसीएफ निकालना कैसे वो समझ आ गया ना, कि जो दोनों में जो गुणनखंड मैच कर रहा है उसकी सबसे छोटी घात लेनी है। अगर मान लिया यहाँ पर एक और भी मैच कर रहा होता तो हम उसको भी ले लेते, लेकिन उसको गुणा में लगा देते। ठीक, अब एलसीएम ये लिखूंगा मैं अभी एक बार, पहले आप एलसीएम और समझ लीजिए। एलसीएम किसका, 6 और 20 का, यहाँ पर भी मैं छोड़ देता हूँ एक बार। एलसीएम जो है उसमें आपने लेना है कि प्रत्येक गुणनखंड लेना, उसमें उसमें कॉमन नहीं देखना, कॉमन देखोगे तो सिर्फ एक ही बार लेना, जैसे 2 इसमें भी इसमें भी एक ही बार लेंगे इसको, कि प्रत्येक गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनफल। अब देखो यहाँ पर 2 है, 2 की सबसे बड़ी घात क्या है, 2, फिर 3, की सबसे बड़ी घात एक है, पाँच की भी सबसे बड़ी घात एक है। तो प्रत्येक गुणनखंड की सबसे बड़ी घात ले ली और उनका हमने क्या कर दिया, गुणनफल कर दिया। तो दो की पावर दो कितना हो गया, चार गुणा तीन गुणा पाँच, चार तीन बारह पाँच साठ। तो देखिए यहाँ पर हमने जैसे एच सी एफ और एल सी एम का अर्थ समझा था ना, तब हमारा एच सी एफ कितना आया था दो और एल सी एम कितना आया था साठ। लेकिन अब देखिए कि जब हमने अंकगणित के आधारभूत प्रमेय का प्रयोग करके निकाला तो कितना आसान निकल गया। एच सी एफ निकालते हैं तो जो मिलते हैं वो उसकी सबसे छोटी घात लेनी है, जितने भी मिलते हैं उनके सबसे छोटी घात का गुणनफल। और एल सी एम में भी प्रत्येक गुणनखंड लेना है, ठीक, और उसकी सबसे बड़ी घात का गुणनफल। तो जो मिलते हैं उनको कहते हैं उभयनिष्ठ। क्या कहते हैं, उभयनिष्ठ। उभयनिष्ठ गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल, सबसे छोटी घात का गुणनफल, ठीक। और यहाँ पर उभयनिष्ठ नहीं देखना है, प्रत्येक देखना है। प्रत्येक गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनफल, सबसे बड़ी घात का गुणनफल। ओके, तो ये जो चीज़ मैंने समझाई थी जस्ट समझाने के लिए थी, आपने ऐसा कुछ नहीं करना, आपने जस्ट इतना सा सम करना है। अब यहाँ पर आपको एक मज़ेदार चीज़ और दिखाता हूँ कि संख्याएं कौन कौन सी दे रखी है, छः और बीस। इन संख्याओं का गुणनफल कीजिए, छः गुणा बीस, बीस छिके एक सौ बीस। अब इनके एच सी एफ और एल सी एम का गुणनफल कीजिए, एच सी एफ कितना है दो और एल सी एम कितना है साठ। इनका गुणनफल कीजिए, कितना आया एक सौ बीस। तो देखिए यहाँ पर दो संख्याओं का गुणनफल जो है वो उन संख्याओं के एच सी एफ गुणा एल सी एम के बराबर होता है। क्या बताया मैंने, दो संख्याओं का, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणा एल सी एम, ठीक। अब देखो कि अगर मान लिया आपको किसी क्वेश्चन में एलसीएम दे रखा हो, एचसीएफ निकालना हो तो क्या करेंगे, एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, दोनों संख्याओं का गुणनफल। अब एचसीएफ ज्ञात करना है, एलसीएम दे रखा है तो एलसीएम इधर आकर के इसके बटे में हो जाएगा कि एचसीएफ बराबर दो संख्याओं का गुणनफल बटे एलसीएम, और एलसीएम ज्ञात करना हो तो दो संख्याओं का गुणनफल बटे एचसीएफ। ठीक है, अब देखिए इसी बेस पर हमारे पास हमारी NCERT exercise 1.1 का दूसरा क्वेश्चन है। ये कहता है कि इस क्वेश्चन में देखिए कि तीन पार्ट दे रखे हैं और हर एक पार्ट में क्या है कि दो दो पूर्णांकों का जोड़ा है कि जैसे छब्बीस इक्यानवे, पाँच सौ दस और बानवे, तीन सौ छत्तीस और चौवन। तो इनका आपने क्या करना है, एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है। फिर आपको ये चेक करना है क्या हमने अभी जो बात की थी सेकंड एग्जाम्पल को सॉल्व करते समय दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ गुणा एलसीएम के बराबर है कि नहीं है। ठीक है, तो पहले हम इसको फटाफट सोल्व कर लेते हैं कि 26 के अभाज्य गुणनखंड बनेंगे दो गुणा तेरह और इक्यानवे के बनेंगे सात गुणा तेरह। तो 26 बराबर दो गुणा तेरह और इक्यानवे बराबर हो गया सात गुणा तेरह। ठीक, तो एच सी एफ ऑफ छब्बीस और इक्यानवे इन दोनों का एच सी एफ क्या होगा कि एक तो वही लाइन लिखेंगे उभयनिष्ठ उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल, अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल। ठीक है, उसके बाद जो है उभयनिष्ठ कौन सा है, तेरह है बस एक। ठीक है, तो ये एच सी एफ आ गया। अब एच सी एफ क्या होता है कि वो छोटी से वो बड़ी से बड़ी संख्या होती है जो दी गई संख्याओं को पूरा पूरा भाग दे देगी। तेरह दूनी छब्बीस और तेरह साते इक्यानवे दोनों को पूरा पूरा भाग दे रही है। ठीक है, तेरह से बड़ी कोई संख्या नहीं है जो इन दोनों को पूरा पूरा भाग दे दे। ठीक, और एलसीएम छब्बीस और इक्यानवे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनफल, प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणन, गुणनखंडों की सबसे बड़ी घात का गुणनफल, ये आपने हर एक में लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि प्रत्येक अभाज्य में तो दो आ जाएगा, गुणा में तेरह आ जाएगा, गुणा में सात आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस सात एक सौ बयासी, ठीक है। तो ये एच सी एफ आ गया, एल सी एम आ गया। अब हमें ये चेक करना कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणा एल सी एम है या नहीं है। तो हम लिखेंगे यहाँ पर दो संख्याओं का, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल, यहाँ पर दो संख्याएं कौन कौन सी, छब्बीस गुणा इक्यानवे, ठीक। अब थोड़ा समय बचाने के लिए मैं छब्बीस गुणा इक्यानवे यहाँ करके दिखा देता हूँ। दो हज़ार तीन सौ छियासठ आया है ये, ठीक। कितना है, दो हज़ार तीन सौ छियासठ, ठीक। अब एच सी एफ गुणा L C M, H C F of छब्बीस एंड इक्यानवे गुणा L C M of twenty six and ninety one, ये था तेरह गुणा एक सौ बयासी। चलो इसे और चेक कर लेते हैं, तेरह गुणा एक सौ बयासी, ठीक है। ये भी कितना है, दो हज़ार तीन सौ छियासठ आया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ये कह सकते हैं कि अतः, अतः दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणा एल सी एम, ओके। अब इसी तरह से अगर हम इसका सेकंड पार्ट देखें ना, तो पाँच सौ दस और बानवे, इनका पहले अभाज्य गुणनखंडन करेंगे। दो, दो सौ पचपन और तीन पिचासी और पाँच सत्रह, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा फास्टली कर रहा हूँ ताकि आपका समय बचे। दो छियालीस, दो तेईस, तो पाँच सौ दस, पाँच सौ दस के जो अभाज्य गुणनखंड बनेंगे दो गुणा तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह, और बानवे के जो बनेंगे वो दो की पावर दो गुणा में तेईस। तो इन दोनों का एच सी एफ में देखिए सिर्फ एक यही मिल रहा है और उसकी छोटी घात एक, यानी सिर्फ इसका एच सी एफ कितना होगा, दो।
तो एच सी एफ ऑफ पाँच सौ दस और बानवे कितना हो जाएगा, दो की पावर एक। और एल सी एम में देखिए पाँच सौ दस और बानवे का एल सी एम क्या होगा, इसमें तो आपको प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात लेनी है, तो दो की बड़ी घात दो हो जाएगी, फिर तीन पाँच सत्रह, तीन गुणा पाँच गुणा सत्रह और फिर गुणा में तेईस, तो यह हो जाएगा दो की पावर दो चार गुणा में तीन गुणा में पाँच गुणा में सत्रह गुणा तेईस, तो चार तीन बारह, बारह पाँच साठ, साठ को फिर सत्रह से गुणा करेंगे, जो आंसर आएगा उसको फिर तेईस से गुणा करेंगे, तो यह आ जाएगा तेईस हज़ार चार सौ साठ, तेईस हज़ार चार सौ साठ। ठीक, अब फिर वही करेंगे कि दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल में पाँच सौ दस और बानवे की गुणा करके दिखा देंगे। दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल जो है पाँच सौ दस गुणा में बानवे। ठीक, पाँच सौ दस गुणा बानवे अगर हम इसको कैलकुलेटर पे करके देखें तो हमें क्या करना है, पाँच सौ दस गुणा में बानवे, ये छियालीस हज़ार नौ सौ बीस आएगा। ठीक, और इसी तरह से एच सी एफ और एल सी एम की गुणा करके देखें तो एच सी एफ गुणा एल सी एम ये दो गुणा में तेईस चार सौ साठ, तो दो गुणा में तेईस चार सौ साठ, ये भी छियालीस नौ सौ बीस आ रहा है। ठीक, तो आगे वही लाइन हम लिख देंगे, अतः दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणा एल सी एम। ओके, तो सेम टू सेम इसी लाइन पर जो है हमारा थर्ड पार्ट हो जाएगा।
इसी तरह से हम थर्ड पार्ट जो है तीन सौ छत्तीस और चौवन का एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात कर सकते हैं।
ठीक, अब चाहो तो आप ये स्क्रीनशॉट ले सकते हो और इन नोट्स का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहो तो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप Online Test देना चाहते हो या क्विज़ टाइप में जो है एमसीक्यूज़ करना चाहते हो तो आप प्ले स्टोर पर जा कर के और यहाँ सर्च में, सर्च में आप क्या लिखेंगे, Suresh Lecturer लिखेंगे, S U R S H ठीक है, Suresh Lecturer ये आ जाएगा आपका सामने लिखा हुआ। ठीक, और फिर उसके बाद ये लोगो देखिए, इस टाइप का लोगो आपको मिलेगा। यहाँ पर आपके पास इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, अगर आपके पास ऑलरेडी इंस्टॉल नहीं है तो। अब मेरे वाले में क्योंकि इंस्टॉल है तो इसलिए मैं यहाँ से सीधा ओपन दबा देता हूँ। ठीक है, अब जैसे आप ओपन करोगे ना तो यहाँ पर आपकी क्लासेस के हिसाब से आप अपने क्लास सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं क्लास 10 सेलेक्ट कर रहा हूँ, आपके पास हिंदी मीडियम का मैथ है तो ये आप सेलेक्ट कर लें। आपको जैसे नोट्स डाउनलोड करने तो यहाँ से कर सकते हैं। अब ऑनलाइन क्विज़ अगर आपने देखने तो यहाँ से कर सकते हैं। तो उसके बाद जैसे आप जाओगे तो यहाँ फर्स्ट चैप्टर है वास्तविक संख्याएँ, इसकी क्विज़ ये देखिए आपके सामने आ गई है। तो इनमें से देखिए कि निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या आपने छांटनी है। तो अपरिमेय संख्या जो यहाँ पर देखिए, अगर आप सेलेक्ट कर सही सेलेक्ट करते हो तो आगे ठीक का निशान आ जाएगा, गलत करते हो तो गलत का निशान आ जाएगा। अब मैं बिना देखे जो है कुछ करता हूँ कि जैसे मैंने बिना देखे इसका ऑप्शन सेलेक्ट कर दिया और ये गलत था, जो गलत होगा उसके आगे इस तरह से क्रॉस का निशान आ जाएगा, ठीक होगा उसके आगे ठीक का निशान आ जाएगा। और इस तरह से ये जो सारे क्वेश्चन है ना, ये पिछले वर्षों के जो बोर्ड एग्जाम वाले क्वेश्चन है वही है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे लास्ट में जाओगे तो गेट स्कोर का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर आपको आपका स्कोर दिखाई दे जाएगा कि टोटल 20 क्वेश्चन थे, आपने एक क्वेश्चन करेक्ट किया, एक रॉन्ग किया, 18 छोड़ दिए, 5% आपका स्कोर आया है। ठीक है, अब आगे थर्ड क्वेश्चन देखिए। यहाँ पर अब आपको तीन संख्याएं दे दी हैं और इन तीनों संख्याओं का आपने एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है। तो जैसे दो का किया ऐसे तीन का हो जाएगा, कोई ज़्यादा मुश्किल इसमें नहीं है। जैसे बारह, पंद्रह, इक्कीस, तीनों के हम क्या करेंगे, अभाज्य गुणनखंड बनाएंगे। दो छः के बारह, दो तीन छः और तीन पाँच पंद्रह, तीन सात इक्कीस। तो बारह बराबर दो की पावर दो गुणा तीन, पंद्रह बराबर हो जाएगा तीन गुणा पाँच और इक्कीस बराबर क्या हो जाएगा तीन गुणा सात। अब H C F of twelve, fifteen and twenty one, तीनों का एच सी एफ क्या हो जाएगा, जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है उसकी सबसे छोटी घात, उभयनिष्ठ यहाँ पर तीन है तो एच सी एफ कितना आ जाएगा तीन। और जो पहले वाले क्वेश्चन में आपने लाइन लिखी थी ना कि उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल, वो यहाँ पर आपने लिख देनी है। ठीक है, और बाई चांस अगर याद ना भी रहे एग्जाम में तो इसका इतने नंबर कटने के चांस नहीं होते, लेकिन अगर आप लिख देते हो ना तो बहुत अच्छी बात है ये।
और एलसीएम एलसीएम में आपने क्या करना है कि प्रत्येक गुणनखंड लेना और उसकी सबसे बड़ी घात लेनी है। बारह, पंद्रह और इक्कीस का एलसीएम में तो दो की पावर दो ले लेते हैं, गुणा में तीन की पावर एक, गुणा में पाँच, गुणा में सात, दो की पावर दो चार, गुणा तीन, गुणा पाँच, गुणा सात, चार तीन बारह बारह पाँच साठ और साठ गुणा में सात, छः सात बयालीस, चार सौ बीस हो जाएगा। ठीक, तो एलसीएम चार सौ बीस आ गया और एच सी एफ तीन आ गया। अब आगे सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड पार्ट इसका कि यहाँ पर सत्रह, तेईस और उनतीस तीनों हमें दिखाई दे रहा है कि तीनों ही क्या है, अभाज्य संख्या है। तो सत्रह को मैं लिख सकता हूँ सत्रह गुणा एक, तेईस को तेईस गुणा एक और उनतीस को उनतीस गुणा एक। ठीक है, तो देखिए इनका कोई अगर एच सी एफ हम ज्ञात करना चाहें ना, सत्रह, तेईस और उनतीस का, तो देखिए कोई अभाज्य संख्या तो इनका एच सी एफ आ नहीं सकती। ठीक है, और एच सी एफ मैंने क्या बताया कि वो बड़ी से बड़ी संख्या जो इन तीनों को पूरा पूरा भाग कर दे, इनको विभाजित कर दे। तो ऐसी संख्या यहाँ पर क्या है, एक ही बन रही है, बाकी तो कोई नहीं बनेगी। ठीक है, तो इस तरह से अगर बहुत सारी अभाज्य संख्याएं हो ना तो उनका एच सी एफ हमेशा क्या होता है, एक ही होता है। जबकि एल सी एम में सत्रह, तेईस और उनतीस, वही है कि प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनफल, तो सत्रह गुणा तेईस गुणा उनतीस तीनों की गुणा करके यहाँ लिख देंगे। ठीक है, और समय बचाने के लिए कैलकुलेटर यूज़ कर लेते हैं। सत्रह गुणा में तेईस गुणा उनतीस और ये आ गया ग्यारह हज़ार तीन सौ उनतालीस। ठीक, और इसी तरह से इसका जो थर्ड पार्ट है वो भी काफ़ी आसान है। यहाँ पर आठ, नौ और पच्चीस तीन संख्याएं दे रखी हैं। दो चौके आठ, दो दूनी चार, इसके अभाज्य गुणनखंड बनाएंगे तो इसी तरह से नौ के बना सकते हैं, तीन तीन नौ और पच्चीस के पाँच पाँच पच्चीस। तो आठ को मैं लिख सकता हूँ दो की पावर तीन और नौ को मैं लिख सकता हूँ तीन की पावर दो और पच्चीस को लिख सकता हूँ पाँच की पावर दो। अब देखिए यहाँ पर कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, तो एच सी एफ आठ, नौ और पच्चीस। अब देखो अगर कोई और नहीं है तो फिर आपको क्या लगाना पड़ेगा, गुणा में एक एक तो लगाना ही पड़ेगा और एक ही उभयनिष्ठ आ जाएगा। ठीक है, तो इनका एच सी एफ क्या होगा, एक होगा। और एल सी एम में आठ, नौ और पच्चीस की गुणा हो जाएगी बस। ठीक है, दो की पावर तीन गुणा में तीन की पावर दो गुणा में पाँच की पावर दो, यानी आठ गुणा में नौ गुणा में पच्चीस, आठ नहीं में बहत्तर बहत्तर को पच्चीस से गुणा करेंगे तो ये अठारह सौ आ जाएगा। ठीक, इसके अलावा एक इम्पोर्टेंट बात और कि जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में एक ये बात कही थी कि दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल किसके बराबर होता है? एच सी एफ गुणा एलसीएम के बराबर। तो ये नियम सिर्फ दो संख्याओं पे ही लगेगा, ठीक है। अब तीन पे लगे ना लगे कोई पक्का नहीं है, ठीक है, यानी तीन के लिए नियम है ही नहीं, ये मान के चलिए आप। ओके, तीन संख्याओं के लिए बाई चांस कोई हो जाए अलग बात है, अदरवाइज ये नियम लागू नहीं होता। ओके, अब देखिए इसी बेस पर हमारी NCERT बुक में उदाहरण नंबर चार है। इसमें भी तीन संख्याएं दे रखी है, छः, बहत्तर और एक सौ बीस। इनका भी अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एच सी एफ और एल सी एम आपने ज्ञात करना है। तो छः के अभाज्य गुणनखंड दो तीन छः और बहत्तर के हो जाएंगे दो छत्तीस दो अट्ठारह और दो निम्मे और तीन तीन, काफ़ी आसान है। एक सौ बीस के दो साठ दो तीस दो पंद्रह और तीन पाँच, ठीक है। तो अब छः के अभाज्य गुणनखंड हम ऐसे लिखेंगे दो गुणा तीन, बहत्तर के ऐसे लिखेंगे कि दो की पावर एक दो तीन और तीन की पावर दो हो जाएगा। एक सौ बीस के अभाज्य गुणनखंड दो की पावर तीन, तीन की पावर एक और पाँच। अब इनका एच सी एफ जो है छः बहत्तर और एक सौ बीस का एच सी एफ उभयनिष्ठ गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल, ये उभयनिष्ठ गुणनखंड है, इसकी सबसे छोटी घात कितनी है एक, और फिर उभयनिष्ठ गुणनखंड है तीन, तीन की सबसे छोटी घात कितनी है यहाँ पर एक, तो दो तीन छः, एच सी एफ छः आ जाएगा। और एल सी एम छः बहत्तर और एक सौ बीस का कितना होगा कि यहाँ पर प्रत्येक गुणनखंड की सबसे बड़ी घात लेनी दो, दो की पावर तीन, तीन की पावर दो गुणा में पाँच, ठीक, दो की पावर तीन, दो दूनी चार दूनी आठ, ठीक है, और तीन की पावर दो, तीन तीन नौ गुणा में पाँच, ठीक।
तो ये हो जाएगा आठ पाँच चालीस और चालीस निम्मे तीन सौ साठ, ठीक। तो एलसीएम आ गया तीन सौ साठ और एच सी एफ आ गया छः। अब तीसरा उदाहरण देखिए NCERT बुक का। ये देखिए देखने में तो ऐसा ही है जैसे हमने पहले वाला किया था, लेकिन इसका सॉल्यूशन करने का जो तरीका है ना वो थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर आपको एक आ गया कि अभाज्य गुणन खंडन विधि द्वारा छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ ज्ञात करना है और फिर इनका एलसीएम ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा अलग तरीके से करेंगे कि एच सी एफ तो गुणन खंडन विधि द्वारा ही करेंगे, एलसीएम जो हमने फार्मूला पढ़ा था ना पहले, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुणा एलसीएम, वो फार्मूला लगा करके हम एलसीएम ज्ञात करेंगे। तो देखिए कैसे है, जस्ट एक ही मिनट का समय ये कि छियानवे और चार सौ चार। पहले तो ऐसे आप अभाज्य गुणनखंड बना सकते हैं, फेर में बना सकते हैं, कोई चक्कर नहीं है इसका। अड़तालीस दूनी छियानवे, चौबीस दूनी अड़तालीस, बारह दूनी चौबीस, छः दूनी बारह, दो तीन छः, और चार सौ चार में हो जाएगा दो दूनी चार, दो जीरो जीरो, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो जीरो जीरो, दो एकम दो। अब ये एक सौ एक अभाज्य संख्या आ गई है। तो छियानवे के अभाज्य गुणनखंड हम लिखेंगे दो की पावर एक, दो, तीन, चार, पाँच गुणा तीन की पावर एक, और चार सौ चार के अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे दो की पावर दो गुणा में एक सौ एक। तो जो एच सी एफ है किसका, छियानवे और चार सौ चार का, वो क्या होगा, अभिनिष्ट गुणनखंड तो यहाँ दो ही है, इसकी छोटी घात कितनी दो, तो दो की पावर दो चार हो गया। तो एच सी एफ तो चार निकल गया। अब एलसीएम ज्ञात करना है, तो अब हमें पता है कि एच सी एफ गुणा में एलसीएम बराबर क्या होता है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल। तो एच सी एफ ऑफ छियानवे एंड चार सौ चार गुणा में एलसीएम ऑफ छियानवे और चार सौ चार किसके बराबर होगा, छियानवे गुणा में चार सौ चार। अब एच सी एफ आपको पता है कितना है, चार, चार गुणा में एलसीएम ऑफ छियानवे एंड चार सौ चार कितना हो जाएगा, छियानवे गुणा में चार सौ चार। अब हमें निकालना क्या है, एलसीएम तो चार इधर जा करके डिवाइड हो जाएगा, ठीक। तो एलसीएम ऑफ छियानवे एंड चार सौ चार बराबर छियानवे गुणा में चार सौ चार बटे में ये तो चार इधर गुणा में है ना, यहाँ, यहाँ जा करके भाग हो जाएगा इधर आकर के चार एकम चार, चार एकम चार, चार जीरो जीरो, चार एकम चार। अब छियानवे को आप एक सौ एक से गुणा करोगे तो छियानवे को जब एक सौ एक से गुणा करोगे तो ये छियानवे छियानवे आ जाएगा, ठीक है, ये आंसर आ गया इसका। अब देखिए कि प्रश्नावली 1.1 का क्वेश्चन नंबर 4, यहाँ पर आपको एचसीएफ दे रखा है 306 और 657 का 9, और इन्हीं दोनों संख्याओं का आपने क्या करना है, एलसीएम ज्ञात करना है। तो सेम टू सेम जो अभी हमने एग्जाम्पल में किया था वही, बस लिखने का तरीका हमारा ये रहेगा कि हम जानते हैं कि क्या जानते हैं हम, हम जानते हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एचसीएफ गुणा एलसीएम या एचसीएफ गुणा एलसीएम बराबर दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल। ओके, अब एचसीएफ किस किस का भाई, एचसीएफ है 306 और 657 का, और एलसीएम, एलसीएम भी इन्हीं का ही होगा, और फिर गुणनफल किन किन का होएगा, इन्हीं दोनों का गुणनफल होएगा, ठीक है। जिन संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ है उन्हीं का आगे गुणनफल होता है। तो एलसीएम बराबर 300, एलसीएम ये ब्रैकेट में लिख देना, मैं भूल गया यहाँ पर, 306 गुणा में 657 बटे में एचसीएफ ऑफ 306 एंड 657, ठीक है, यहाँ ब्रैकेट में 306 और 657 लिख देना है। अब 306 गुणा में 657 और एचसीएफ इनका दे रखा है आपको कितना, 9 दे रखा है। अब देखो एचसीएफ दे रखा है तो एचसीएफ एक ऐसी संख्या होती है जो इसको भी पूरा पूरा भाग करेगी, इसको भी पूरा पूरा भाग करेगी। कहने का मतलब ये है कि 9 से दोनों ही कट जाएंगे, जिस, जिसको मर्जी काट लो। नौ एक नौ नौ सात तिरसठ, दो बज गए नौ तीन सत्ताईस, ठीक। अब 306 को 73 से हमें गुणा करनी है, जो 22,338 आएगा, 22,338, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा इसका।
अब आगे प्रश्नावली एक दशमलव एक का पांचवा क्वेश्चन देखिए। यहाँ कहता है कि जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए संख्या छः की पावर n अंक जीरो पर समाप्त हो सकती है। तो पहले तो इस स्टेटमेंट को अच्छे से समझिए, आप क्या कहना चाहता है ये कि यहाँ पर n कोई भी एक प्राकृत संख्या है। N प्राकृत संख्या का मतलब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, आगे कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, ठीक। अब छः की पावर n, छः की पावर यहाँ पर हम कुछ भी लगाएं, जैसे छः की पावर एक लगाया मैंने तो ये आया छः, ठीक, इकाई का अंक भी कितना छः। अब मैंने लगाया छः की पावर दो, तो छः की पावर दो का मतलब छः गुणा छः कितना आ गया छत्तीस, फिर इकाई का अंक कितना आया छः। अब छः की पावर तीन करूँगा तो छः गुणा छः गुणा छः ये आएगा दो सौ सोलह। तो अब देखिए यहाँ पर भी इकाई का अंक कितना है छः, ठीक। तो अब ये कहता है कि इस तरह से आप यहाँ पर एक दो तीन ऐसे पावर कुछ भी लगाते जाएं, क्या कहीं n का कोई ऐसा मान आएगा जहाँ इकाई का अंक जीरो आ जाए लास्ट में, अंक शून्य पर समाप्त होने का मतलब इकाई का अंक शून्य आ जाए, ठीक है। तो ऐसे तो हम कितने रख के देखेंगे, कितना चेक करेंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अंक गणित की आधारभूत प्रमेय लगानी पड़ेगी। अब रही बात शून्य पर समाप्त होने वाली बात, जैसे मान लिया मैंने कोई भी संख्या लिख दी तीन हज़ार चार सौ पचास, अब जैसे ये शून्य पर समाप्त हो रही है, ठीक है, शून्य पर समाप्त हो रही है तो इसको मैं तीन सौ पैंतालीस गुणा दस लिख सकता हूँ, ठीक है। और अगर दस लिख दिया तो इसके बाकी और कुछ भी अभाज्य गुणनखंड बने, लेकिन दो गुणा पाँच ये तो बने ही बनेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो संख्या शून्य पर समाप्त होगी ना, उसमें उसके अभाज्य गुणनखंडों में दो और पाँच तो आए ही आएंगे। अगर अभाज्य गुणनखंडों में दो और पाँच नहीं आए तो ये दस नहीं बनेगा, दस नहीं बनेगा तो लास्ट में जीरो नहीं आएगी। ये चीज़ आपको अच्छे से समझनी है, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर पहली बात तो एक कन्फर्म हमें हो गई है कि जो संख्या शून्य पर समाप्त होगी उसके अभाज्य गुणनखंडों में संख्या दो और पाँच दोनों आएगी आएगी, ठीक। अब आप चेक कर लेंगे कि छः की पावर n के अभाज्य गुणनखंडों में दो और पाँच दोनों आ गई तो शून्य पर समाप्त होगी, और नहीं आए दोनों तो शून्य पर समाप्त नहीं होगा। तो छः की पावर n है तो इसको मैं लिखूंगा दो गुणा तीन की पावर n, ठीक, अब अगर n की वैल्यू एक रखी तो दो गुणा तीन आएगा, छः की पावर एक का मतलब। छः की पावर दो का मतलब यही चीज़ दो बार रिपीट हो जाएगी। छः की पावर तीन का मतलब यही चीज़ तीन बार रिपीट हो जाएगी। और छः की पावर एक हज़ार लगा दी तो यही चीज़ है, दो गुणा तीन, दो गुणा तीन, ये एक हज़ार बार रिपीट हो जाएगी। ठीक, तो यहाँ से एक बात तो कन्फर्म हो गई है कि छः की पावर से आप कोई भी प्राकृतिक संख्या लगा दो, लेकिन उसके अभाज्य गुणनखंडों में आएगा क्या, दो और तीन। अब अंक गणित की आधारभूत प्रमेय की अद्वितीयता क्या कहती है कि अगर ये एक बार दो और तीन आ गया तो बस यही आएगा, और कोई आ ही नहीं सकता, और कोई नहीं आ सकता, इसका मतलब पाँच भी नहीं आ सकता। ठीक, दो तो आ गया, लेकिन जीरो पर समाप्त होने के लिए क्या चाहिए आपको, पाँच और चाहिए ना, तो पाँच तो इसमें आएगा नहीं, पाँच नहीं आएगा तो छः की पावर एन अंक शून्य पर समाप्त नहीं होगी। ठीक, तो यहाँ पर हम बिल्कुल आसान भाषा में इसका जवाब लिखेंगे। पहले तो अगले को ये बात समझा देते हैं कि यदि कोई संख्या शून्य पर समाप्त होती है तो उसके अभाज्य गुणनखंडों में संख्या दो और पाँच आएगी। जो मैंने बोली है ना उसी को आप एज इट इज़ लिख देते हैं। यदि कोई संख्या शून्य पर समाप्त होती है तो शून्य पर समाप्त होती है तो उसके अभाज्य गुणनखंडों में उसके अभाज्य गुणनखंडों में संख्या दो और पाँच दोनों आएगी। ठीक, लेकिन अब ये चीज़ बता दो अगले को, छः की पावर एन बराबर दो गुणा तीन की पावर एन, ठीक, के अभाज्य गुणनखंडों में, अभाज्य गुणनखंडों में कौन कौन सी संख्याएं आती है, में केवल संख्या दो और तीन ही आती है। ठीक, अब अंक गणित के आधारभूत प्रमेय के अनुसार ये गुणनखंड अद्वितीय है और अंक गणित की आधारभूत प्रमेय के अनुसार ये गुणनखंडन अद्वितीय है। ठीक, अतः इसलिए छः की पावर एन के अभाज्य गुणनखंडों में संख्या पाँच नहीं हो सकती। के अभाज्य गुणनखंडों में संख्या पाँच नहीं हो सकती। जब संख्या पाँच नहीं होगी तो छः की पावर एन शून्य पर भी समाप्त नहीं होगी। अतः छः की पावर एन किसी प्राकृत संख्या एन के लिए, किसी प्राकृत संख्या एन के लिए शून्य पर समाप्त नहीं हो सकती। अब देखिए इसी तरह का हमारा जो NCERT बुक में उदाहरण नंबर एक है, यहाँ पर छः की पावर एन की जगह पर चार की पावर एन दिया हुआ है, बाकी सब कुछ सेम पूछा गया, बस पूछने का थोड़ा सा लैंग्वेज अलग है कि एन यहाँ पर एक प्राकृत संख्या है और चार की पावर एन पर विचार करना है और पूछा है क्या कोई एन का ऐसा मान है जिसके लिए चार की पावर एन अंक शून्य पर समाप्त हो, तो बात तो वही आ गई ना। तो चार की पावर एन अगर आप देखें तो दो गुणा दो की पावर एन, तो यहाँ पर एन की वैल्यू कोई भी रखोगे तो इसके अभाज्य गुणनखंडों में संख्या केवल दो ही आएगी। ठीक, और अंकगणित के आधारभूत प्रमेय के अनुसार ये जो गुणनखंडन है वो अद्वितीय है, इसलिए पाँच नहीं आ सकती। जब इसके अभाज्य गुणनखंडों में संख्या पाँच नहीं आएगी तो ये भी शून्य पर समाप्त नहीं होगी। तो आपने लिखने का तरीका सेम टू सेम यही है। पहली लाइन है तो यही, यदि कोई संख्या शून्य पर समाप्त होती है तो उसके अभाज्य गुणनखंडों में संख्या दो और पाँच आएगी। लेकिन अब छः की पावर एन की जगह चार की पावर एन बराबर दो गुणा दो की पावर एन के अभाज्य गुणनखंडों में संख्या केवल दो, ये और तीन नहीं आएगा इसमें, क्योंकि यहाँ सिर्फ दो ही आ रहा है, संख्या दो ही आती है। ठीक, और आगे अंकगणित के आधारभूत प्रमेय का हवाला दे देना है कि ये गुणनखंडन अद्वितीय है, इसलिए चार की पावर एन के अभाज्य गुणनखंडों में संख्या पाँच नहीं हो सकती और ये इसलिए शून्य पर समाप्त नहीं होगी। तो इसी लाइन पे आप लोगों ने लिख देना है, जो बच्चे लिख सकते हैं वो कमेंट करके यस करें, ठीक है, और अपना नाम भी लिखें।
अब आगे NCERT बुक का क्वेश्चन नंबर छः देखिए। व्याख्या कीजिए कि सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह प्लस तेरह और सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक जमा पाँच भाज्य संख्याएँ क्यों हैं। तो देखिए यहाँ पर ये दो संख्याएँ दे रखी, एक संख्या तो ये है और दूसरी संख्या ये है, और इसने कह दिया कि भाज्य संख्याएँ हैं और हमें बताना कि भाज्य संख्याएँ क्यों हैं। तो पहले तो पहली संख्या पर विचार कर लेते हैं कि सात गुणा ग्यारह गुणा तेरह, एक पद तो ये हो गया और दूसरा पद ये हो गया। पद हमेशा प्लस माइनस से सेपरेट होते हैं, तो इस पद का भी गुणनखंड तेरह है, इसका भी तेरह है। तो इस तेरह को हम क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। कॉमन लेने के बाद अंदर बचेगा सात गुणा ग्यारह, ठीक है, तेरह तो कॉमन आ ही गया, तो गुणा में एक लिखने का कोई फ़ायदा नहीं है, ये तेरह बाहर आ गया तो यहाँ पर एक लिखेंगे हम, ठीक है, क्योंकि एक गुणा में लिखेंगे तो वही बात आ जाएगी। चलो लिख देता हूँ मैं, क्यों कंफ्यूज होते हो, ठीक है। अब तेरह गुणा में सात गुणा में ग्यारह सतहत्तर, सतहत्तर एकम सतहत्तर प्लस में एक, तेरह गुणा में अठहत्तर, ठीक। अब अठहत्तर के अभाज्य गुणनखंड बनाऊंगा मैं, अठहत्तर के अभाज्य गुणनखंड, अठहत्तर के दो पे कटेगा उनतालीस और फिर तीन पे कटेगा तेरह, तेरह गुणा में दो गुणा तीन गुणा तेरह, इसको मैंने लिख दिया तेरह की पावर दो गुणा दो गुणा तीन, ठीक। तो देखिए ये जो दी गई संख्या है इसे हमने अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख दिया, और जो संख्या अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त होगी वो भाज्य संख्या है, ठीक है। तो हम ये कहेंगे दी गई संख्या को अभाज्य संख्याओं के अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, अतः यह एक भाज्य संख्या है, ठीक है। अब देखिए कि बहुत सी बुक्स में इसका जो सॉल्यूशन है वो देखिए यहाँ तक करके छोड़ा हुआ और कहता है कि तेरह इसका एक गुणनखंड है इसलिए ये भाज्य संख्या है, लेकिन इस चैप्टर के अकॉर्डिंग ये बेस्ट सॉल्यूशन है।
ठीक है, बाकी लिखने को तो कुछ भी लिख दो, गलत तो होता नहीं है, समझ गए। अब इसी तरह से आपने दूसरा करना है। दूसरे में एक पद तो ये हो गया यहाँ से यहाँ तक, दूसरा पद ये, दोनों में से पाँच कॉमन ले लेंगे कि सात गुणा छः गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक जमा पाँच। इसमें से हमने पाँच लिया कॉमन, तो अंदर बचेगा सात गुणा छः, पाँच की जगह पर आ जाएगा एक गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक जमा में पाँच बार आ गया तो एक। ठीक है, जैसे पाँच कॉमन लेना, पाँच एक कम पाँच, वो एक कम यहाँ बचता है, पाँच गुणा में। अब छः सात बयालीस, बयालीस को चार तीन बारह दूनी चौबीस से गुणा करूँगा तो ये एक हज़ार आठ आएगा। एक हज़ार आठ प्लस में एक, पाँच गुणा में एक हज़ार नौ। अब एक हज़ार नौ एक अभाज्य संख्या है, ठीक, तो हम वही लिखेंगे पाँच भी अभाज्य संख्या, ये भी अभाज्य संख्या, तो दी गई संख्या को दो अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, अतः ये एक भाज्य संख्या है। अब इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करके एक ही दिशा में चलते हैं, कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? पहले तो स्टेटमेंट को समझिए कि यहाँ पर एक वृत्ताकार पथ है। ये क्या है? वृत्ताकार पथ है। इस पथ के चारों ओर दो बच्चे चक्कर लगा रहे हैं, एक तो है सोनिया, ठीक, चलो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, एक तो है सोनिया और दूसरा है रवि। एक तो सोनिया है, दूसरा रवि है, ठीक। अब सोनिया इसका एक चक्कर लगाने में ना कितने मिनट लेती है? ऊपर देखो ध्यान से, अठारह मिनट लेती है, जबकि रवि लेता है बारह मिनट। अब ये कहता है कि दोनों स्टार्ट हो गए, सोनिया और रवि, एक ही दिशा में भागना, एक ही समय में, ठीक। तो एक ही दिशा में, एक ही समय और एक ही स्थान से स्टार्ट हो गए दोनों। तो अब ये पुनः पुनः प्रारंभिक स्थान, यानी पुनः का मतलब दोबारा प्रारंभिक स्थान पर कब मिलेंगे?
तो जब मिलेंगे तो सोनिया का भी पूरा चक्कर बने और रवि का भी पूरा चक्कर। सोनिया का पहला चक्कर अठारह मिनट में बना, दूसरा छत्तीस में, तीसरा चौवन में, चौथा बहत्तर में, इस तरह से लगेंगे। जबकि रवि का बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, बारह पाँच साठ, बारह छः बहत्तर, ठीक है, इस तरह से। तो अब देखें तो सोनिया का भी छत्तीस मिनट में पूरा हो रहा है, इसका भी छत्तीस मिनट में, तो छत्तीस मिनट बाद में दोनों आपस में मिल जाएंगे। लेकिन ध्यान से देखो हम निकाल क्या रहे हैं यहाँ पर, ये अठारह के मल्टीपल है और ये बारह के मल्टीपल है। मल्टीपल का मतलब समझते हैं ना, गुणांक। ये अठारह के मल्टीपल है, मल्टीप्लाई का मतलब गुणा, ठीक। अठारह छत्तीस चौवन बहत्तर, अठारह के मल्टीपल बारह के मल्टीपल, और वैसे तो कॉमन मल्टीपल तो छत्तीस भी आ गया, बहत्तर भी आ गया, आगे और भी आते रहेंगे, लेकिन हमें क्या निकालना, least common multiple, least common multiple देखना है, यानी एलसीएम देखना है हमें, ठीक। तो एलसीएम यहाँ पर कितना, छत्तीस। तो ये तो था समझने का तरीका। अब इस क्वेश्चन को सोल्व करने का तरीका देखो कि जितने समय बाद, जितने समय बाद रवि और सोनिया पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे बराबर एलसीएम ऑफ अट्ठारह एंड बारह। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, अठारह के अभाज्य गुणनखंड लिखोगे, बारह के अभाज्य गुणनखंड लिखोगे, दो में अठारह, तीन तीन नौ, तो अठारह का हो गया दो गुणा में तीन की पावर दो, और बारह का दो छः के बारह, दो तीन छः, दो की पावर दो, दो की पावर दो गुणा में तीन की पावर एक। अब एलसीएम ऑफ अठारह एंड बारह, एलसीएम में क्या होता है, उभयनिष्ठ गुणनखंडों की सबसे बड़ी घात लेनी होती है। यहाँ उभयनिष्ठ दो है, बड़ी घात दो, उभयनिष्ठ तीन, बड़ी घात दो, उभयनिष्ठ गुणनखंडों की सबसे बड़ी घात का गुणनफल ये लिख देना आपने यहाँ पर, दो की पावर दो चार, तीन की पावर दो नौ, चार में छत्तीस, और आगे लिखेंगे मिनट, ठीक, ये आंसर आ जाएगा। क्लियर।
तो प्यारे बच्चों, इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर समाप्त होता है और कल के लेक्चर में हम प्रश्नावली एक दशमलव दो का कुछ बेसिक समझेंगे। उसके बाद जो है हम एक दशमलव दो प्रश्नावली के क्वेश्चंस और इसके Examples को सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Thank you, have a nice day.